लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
स्थान ग्रहण कीजिए ऋषिवर। ऋषिवर, आपने यहां पधार कर वानर सेना की विजय को निश्चित कर दिया है। आपसे हमारी भेंट वनवास में पंचवटी पहुंचने से पूर्व हुई थी।
श्री राम, हर कार्य भगवान शिव की इच्छा और विधाता के संकेत अनुसार ही होता है। भगवान शिव ने हमें आज्ञा दी थी कि हम दक्षिणावर्त में अपनी धर्मभूमि बनाएं, इसलिए ऋषिवर ने दक्षिणावर्त के इस समुद्र तट पर अपना आश्रम स्थापित किया है।
श्री राम, हम यहाँ एक विशेष उद्देश्य से आए हैं
आज्ञा कीजिए ऋषिवर, आप जैसे गुरुजनों और धर्मात्माओं की आज्ञा का पालन करने के लिए हमने ये मानव शरीर धारण किया है। आप अपना उद्देश्य बताइए ऋषिवर, आपने किस उद्देश्य से यहां आने का कष्ट किया?
हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य था मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के दर्शन करना,
और हमारा दूसरा उद्देश्य है आपको एक शुभ कार्य की प्रेरणा देना।
ऋषिवर, सच पूछिए तो आप दोनों के दर्शन होते ही हमारे मन में शुभ कार्य की प्रेरणा जाग उठी है, परंतु हम बता नहीं सकते कि वो शुभ कार्य होगा क्या।
शिव जी ने मुझे वचन दिया था कि एक विशेष अवसर पर दक्षिण के समुद्र तट पर मैं तुम्हें दर्शन देने आऊंगा। यदि आप उन्हें प्रसन्न करेंगे तो शिव अपने वचन को अवश्य निभाएंगे।
और भगवान शिव के साथ माता पार्वती भी अवश्य पधारेंगी।
आपने हमें शिव पार्वती के दर्शन पाने के लिए उत्सुक कर दिया है ऋषिवर। कृपया करके हमें यह बताइए कि शिवजी ने यह वचन किन परिस्थितियों में दिया था?
अवश्य श्री राम। एक बार नारद मुनि उत्तर से दक्षिण की ओर जा रहे थे कि उन्होंने नर्मदा के तट पर vindhyachal parvat को देखा। उसके मुख पर बहुत उदासी छाई हुई थी और वो बहुत दुखी था।
नारायण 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 नारायण। हाँ? नारायण नारायण, ये मेरी दृष्टि का भ्रम है या vindhyachal parvat सचमुच उदास है? नारद, इस सत्य का पता तुरंत लगाना होगा। हाँ।
नारायण नारायण।
प्रणाम देवर्षि।
विंध्याचल, क्या तुम सचमुच दुखी हो या ये मेरी दृष्टि का भ्रम है?
देवर्षि, आपका कथन सत्य है। मैं सचमुच बहुत दुखी हूं।
नारायण नारायण, तुम दुखी हो? तुम तो पृथ्वी के सबसे महान पर्वत हो। तुम्हारी दृढ़ता अटूट है। हिमालय पर्वत भी तुम्हारी दृढ़ता की बराबरी नहीं कर सकता।
यह सब कहने की बातें हैं देवर्षि। सच्चाई तो यह है कि मैं बहुत छोटा हूं और आकाश को छूने वाले मेरु पर्वत को देख देख कर झुंझलाता रहता हूं।
इसमें झुंझलाने की क्या बात है विंध्याचल? भला मेरु पर्वत तुम्हारी बराबरी क्या कर सकता है? उसका कार्य तो समुद्र मंथन के समय ही समाप्त हो गया था। अभी तो वो केवल बिना हरियाली के चट्टानों का भार ढोकर पृथ्वी पर बोझ बना हुआ है।
मैं पृथ्वी पर बोझ बनना नहीं चाहता हूं देवर्षि। मेरी एक ही महत्वाकांक्षा है, मेरु पर्वत से भी ऊंचा होकर आकाश को चीरता हुआ स्वर्ग लोक तक पहुंच जाऊं, ताकि संसार के सारे पर्वत मेरे सामने सिर झुकाएं।
अर्थात तुम यही बात सोच सोच कर दुख से दुबले हुए जा रहे हो।
अपना ये दुख किसको बताऊं देवर्षि? आपने स्वयं अपनी दिव्य दृष्टि से मेरा दुख पहचान लिया, इसलिए मैं निवेदन करता हूं कि मेरी महत्वाकांक्षा की पूर्ति का कोई उपाय बताइए।
जय शिव शंकर, हर हर महादेव। तुम्हारी ये महत्वाकांक्षा तो केवल आशुतोष शिव ही पूर्ण कर सकते हैं, क्योंकि तुम्हारी ये इच्छा न तो ब्रह्मा जी स्वीकारेंगे न ही विष्णु नारायण।
ऐसा क्यों देवर्षि? ब्रह्मा, विष्णु मेरी प्रार्थना को स्वीकार क्यों नहीं करेंगे?
इसलिए क्योंकि ब्रह्मा जी अपनी सृष्टि रचना में इतना बड़ा परिवर्तन कभी नहीं चाहेंगे कि तुम आकाश को चीरकर स्वर्ग तक पहुंच जाओ, और जगत के पालनहार विष्णु भी पृथ्वी, स्वर्ग और पाताल के प्राणियों को कष्ट पहुंचे ऐसा वरदान कभी नहीं देंगे।
मेरी महत्वाकांक्षा पूर्ण हो, इसमें किसी को क्या कष्ट हो सकता है देवर्षि?
जैसे ही तुम ऊंचे उठोगे पृथ्वी का वातावरण बदल जाएगा, पवन का संचार रुक जाएगा, बादलों की गति रुक जाएगी, पृथ्वी पर तुम्हारा बोझ बढ़ने लगेगा। एक ओर अतिवृष्टि होगी तो एक ओर सूखा पड़ जाएगा। तीनों लोकों में वातावरण का संतुलन अस्त व्यस्त हो जाएगा।
ऐसा नहीं होगा देवर्षि, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा।
मैंने हर बात का रहस्य तुम्हें बता दिया विंध्याचल। अब तुम्हारी जो इच्छा हो सो करो, मुझे आज्ञा दो।
नहीं नहीं, ठहरिए देवर्षि, मेरे प्रश्न का समाधान करते जाइए।
हर हर महादेव। मैंने तुम्हारी महत्वाकांक्षा पूर्ण करने का उपाय तुम्हें बता तो दिया, फिर बार बार क्यों पूछते हो?
अर्थात मैं भगवान शिव की आराधना करूं?
हम्म, सच्चे मन से महादेव की आराधना करो विंध्याचल, तुम्हारी कामना अवश्य पूर्ण होगी, फिर चाहे परिणाम जो भी हो। नारायण नारायण।
ओम नमः शिवाय, शिवाय नमः, शंकराय नमः। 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 ओम नमः शिवाय, शिवाय नमः, शंकराय नमः।
नारायण नारायण। प्रणाम माता।
प्रणाम देवर्षि। देवर्षि, ये शिव वंदना का ऊंचा स्वर कहां से आ रहा है? कौन है जो शिवजी की इतनी तीव्रता से आराधना कर रहा है?
माता, मैं उसी दुखी पर्वत के पास से आ रहा हूं।
दुखी पर्वत?
हाँ, उस दुखी पर्वत का नाम है विंध्याचल। वो पर्वत मेरु पर्वत से भी ऊंचा बनकर आकाश चीरकर स्वर्ग लोक तक पहुंचना चाहता है माता।
तो इसीलिए वो प्रभु को पुकार रहा है।
ओम नमः शिवाय। भगवान शिव से बढ़कर किसी की इच्छा भला तत्काल और कौन पूर्ण कर सकता है माता? आशुतोष शिव ही उसकी कामना पूर्ण कर सकते हैं।
और शिवजी को पुकारने का सुझाव आप ही ने विंध्याचल को दिया होगा, क्यों देवर्षि?
<laughs> अब माता, शिव भक्त तो शिव की भक्ति का ही सुझाव देगा ना, और मैं करता भी क्या?
इस असंभव सी कामना का वरदान प्राप्त कर विंध्याचल सारी सृष्टि में उथल पुथल मचा सकता है। नहीं, मैं प्रभु शिव से प्रार्थना करूंगी कि वे ऐसा विचित्र वरदान कदापि न दे।
नारायण नारायण, वे शिव हैं, आप उनकी शक्ति हैं। आप दोनों को जो उचित लगे सो कीजिए। मैं तो यहां आपके दर्शन के लिए आया था, वो कार्य पूर्ण हुआ। अब मुझे आज्ञा दीजिए माता, प्रणाम।
हे प्रभु, विंध्याचल की ये प्रार्थना आप अनसुनी कर दीजिए। उसकी ये कामना कभी पूर्ण न होने पाए।
ओम नमः शिवाय, शिवाय नमः, शंकराय नमः, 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 ओम नमः शिवाय, शिवाय।
शांत हो जाओ विंध्याचल, शांत हो जाओ। विंध्याचल, हम कहते हैं शांत हो जाओ और अपनी ये विनाश लीला बंद करो।
प्रणाम शिवशंकर। तो आपने मेरी पुकार सुन ही ली। मेरी कामना पूर्ण कीजिए शिवशंकर।
कामना पूर्ति का यह उपाय उचित नहीं है विंध्याचल। तुम प्रलयकारी का उग्र रूप धारण करके हमें वरदान देने पर विवश करना चाहते हो।
नहीं शिवशंकर, नहीं, मैं आपको विवश नहीं करना चाहता, बस आपकी कृपा प्राप्त करना चाहता हूं। यदि मेरी प्रार्थना में कोई त्रुटि हुई हो तो मैं क्षमा चाहता हूं।
अब कहो, क्या कहना चाहते हो?
शिवशंकर, मैं मेरु पर्वत से भी ऊंचा होना चाहता हूं, ताकि पर्वतों में मेरा स्थान सबसे ऊंचा रहे।
यह असंभव सा वरदान हम तुम्हें कैसे दे सकते हैं? ब्रह्मदेव की सृष्टि रचना में हम हस्तक्षेप नहीं कर सकते।
आप चाहें तो क्या नहीं कर सकते हैं प्रभु। आप चाहें तो कण को भी आकाश जैसा विशाल रूप दे सकते हैं। आप चाहें तो असंभव को संभव कर सकते हैं। आप क्या नहीं कर सकते हैं शिवशंकर।
नहीं विंध्याचल, नहीं, ऐसा विचित्र वरदान हमसे ना मांगो। तुम चाहो तो हम तुम्हें तुम्हें कोई और वरदान दे सकते हैं।
मुझे और कोई वरदान नहीं चाहिए प्रभु। यदि आप मुझे ये वरदान नहीं देते हैं तो मुझे तोड़कर मिट्टी में मिला दीजिए, ताकि ये विंध्याचल का अस्तित्व ही समाप्त हो जाए।
नहीं नहीं विंध्याचल, हम ऐसा नहीं कर सकते। हम अपने भक्त को ही नष्ट कर दें, ऐसा नहीं हो सकता।
यदि आपने मुझे वरदान नहीं दिया तो मेरा जीवन से मोह नष्ट हो जाएगा। मैं निष्प्राण पाषाण बन जाऊंगा। महादेव, यदि आपने मेरी प्रार्थना नहीं सुनी तो किसी भी शिव भक्त को शिव भक्ति पर विश्वास नहीं रहेगा। शिव भक्ति से लोग विमुख होकर पतन के मार्ग पर चलेंगे। संसार में पाप, अत्याचार और हिंसा का प्रचार होगा। मुझे धर्म की रक्षा के लिए वरदान दे दीजिए, धर्म की रक्षा के लिए वरदान दे दीजिए, वरदान दे दीजिए प्रभु।
तथास्तु विंध्याचल, हम तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न होकर तुम्हें वरदान देते हैं कि तुम मेरु पर्वत से भी ऊंचे उठकर स्वर्ग की ऊंचाई तक पहुंचो। तुम्हारा कल्याण हो।
आप धन्य हैं शिवशंकर, सचमुच धन्य हैं। अब मैं मेरु पर्वत से ऊंचा होकर सारे पर्वतों का गर्व खंडन कर दूंगा। आकाश को चीरता हुआ स्वर्ग तक पहुंच जाऊंगा। जय शिवशंकर।
प्रभु, प्रभु आपने विंध्य पर्वत को ही विचित्र वरदान क्यों दे दिया? देखिए, पृथ्वी पर चारों ओर अंधकार छा गया है।
हम विवश हैं देवी।
ये कैसी विवशता है नाथ? आपने पृथ्वी के प्राणियों के जीवन का भी विचार नहीं किया। अब क्या होगा? अब तो अनर्थ हो जाएगा स्वामी, अनर्थ हो जाएगा।
तुम चिंता ना करो देवी, सब ठीक हो जाएगा।
हमारा प्रणाम स्वीकार कीजिए उमा महेश्वर।
अगस्त्य ऋषि, अपनी प्रेरणा और हमारी इच्छा से आप दोनों यहां पधारे हैं।
प्रभु, ये पृथ्वी पर चारों ओर अंधकार कैसा? पृथ्वी की प्राणवायु क्षीण क्यों होती जा रही है?
अगस्त्य ऋषि, ये भगवान भोलेनाथ के वरदान का परिणाम है। इन्होंने विंध्याचल को मेरु पर्वत से ऊंचा होने का वरदान दे दिया है।
विंध्याचल मेरु पर्वत से ऊंचा कैसे हो सकता है प्रभु?
अगस्त्य ऋषि, जो नहीं हो सकता वो हो गया है, इसलिए अब आप विंध्याचल को झुकने पर विवश कर दीजिए।
परंतु ये आपके वरदान का अपमान होगा। ऐसा मैं कदापि नहीं कर सकता प्रभु।
हमने विंध्याचल की आराधना का उत्तर उसे वरदान देकर किया है, इसलिए अब आप हमारी आज्ञा से प्रकृति का संतुलन बनाए रखने के लिए शाप का भय दिखाकर विंध्याचल को झुका दीजिए। इस समय यही एकमात्र उपाय है।
शाप का भय?
हां ऋषिवर, शाप का भय। आपने दक्षिण की ओर जाने का संकल्प किया था ना ऋषिवर,
हां प्रभु, दक्षिण में धर्म प्रचार के लिए जाने का संकल्प तो मैंने अवश्य किया था, परंतु अब विंध्याचल के ऊपर उठ जाने से उसे पार करना असंभव है।
इसलिए तो हम कह रहे हैं कि आप भी हमारे समान असंभव को संभव बना दीजिए और विंध्याचल से कहिए कि वो आपको झुककर दक्षिण की ओर जाने का मार्ग दे और तब तक झुके रहे जब तक आप लौटकर उत्तर की ओर नहीं आ जाते।
अर्थात जब मैं उत्तर की ओर आऊंगा तब विंध्याचल पुनः मेरु पर्वत से ऊंचा हो जाएगा।
ऐसा कभी नहीं होगा ऋषिवर, क्योंकि अब आप दक्षिण से पुनः वापस कभी नहीं आएंगे।
अर्थात आपके दर्शनों का सौभाग्य हमें कभी नहीं मिलेगा प्रभु।
हम आपको अवश्य दर्शन देंगे महर्षि। शीघ्र ही एक ऐसा अवसर आएगा जब हम देवी पार्वती सहित दक्षिण के समुद्र तट पर जाने के लिए विवश हो जाएंगे। तब आपके शिव दर्शनों की कामना पूर्ण होगी।
वो अवसर कब आएगा स्वामी?
देवी, जब श्री हरि के अवतार श्री राम लंका जाने से पूर्व हमारा आह्वान करेंगे।
और श्री राम के मन में यह प्रेरणा आप ही जगाइएगा महर्षि।
जैसी आपकी आज्ञा प्रभु। आपकी आज्ञा का पालन करते हुए मैं vindhyachal को झुकने पर विवश कर दूंगा, ताकि उत्तर से दक्षिण जाने का मार्ग अवरुद्ध न हो। प्रणाम।
प्रभु, ये आपकी कैसी विचित्र लीला है। पहले वरदान और फिर शाप का भय।
भक्ति का प्रतिदान और जगत का कल्याण, ये दोनों ही कार्य हमें करने होते हैं देवी। जो कुछ भी हो रहा है उसे होना ही था।
vindhyachal, हमें दक्षिण जाने का मार्ग दो। सुन रहा है तू? हमारे दक्षिण जाने का मार्ग अवरुद्ध न कर। तुरंत नीचे झुककर हमें जाने का मार्ग दे।
नहीं, कदापि नहीं। मैं झुकने के लिए ऊंचा नहीं उठा हूं।
यदि तूने हमारी आज्ञा का पालन नहीं किया तो भगवान शिव की शपथ, हम तुझे ऐसा शाप देंगे जिससे तेरा अस्तित्व खंडित हो जाएगा और तू टुकड़े टुकड़े होकर बिखर जाएगा।
शिव का वरदान आपकी श्राप से मेरी रक्षा करेगा,
तूने शिव की भक्ति करके उन्हें विवश किया और वरदान प्राप्त किया, किंतु हमने अपनी तपस्या से उन्हें प्रसन्न करके सिद्धियां प्राप्त की हैं। हमारी सिद्धियों के सामने तेरी सफलता बहुत छोटी है।
परंतु मैंने जो चाहा वो पाया।
हां, तूने जो चाहा वो पाया और जो चाहेगा वो पाएगा, किंतु तू हमारे दक्षिण जाने के मार्ग को अवरुद्ध नहीं कर सकेगा। तू नहीं जानता कि तेरे ऊंचा उठने से प्रकृति और पर्यावरण में कितना भयंकर परिवर्तन आया है, पृथ्वीवासियों को कितना कष्ट भोगना पड़ा है।
आप चाहते हैं कि मैं झुककर आपको दक्षिण जाने का मार्ग दे दूं। आप मेरे गुरुजन हैं, महान महर्षि हैं, मैं आपको रुष्ट नहीं करूंगा।
अब तू तुरंत हमारी आज्ञा का पालन कर।
जो आज्ञा महर्षि, मैं तुरंत आपकी आज्ञा का पालन करता हूं। प्रणाम ऋषिवर।
तुम्हारा कल्याण हो विंध्याचल। तुमने हमारी आज्ञा का सम्मान करके जगत के समस्त प्राणियों का भी कल्याण किया है, इसलिए हम तुम्हारे बहुत आभारी हैं।
मुझे कब तक इस रूप में रहना होगा ऋषिवर?
जब तक हम दक्षिण से लौट नहीं आते। वैसे भी तुम्हारी महत्वाकांक्षा एक बार पूर्ण हो चुकी है। तुमने मेरु पर्वत से ऊंचा उठकर और स्वर्ग की सीमाओं को छूकर सभी पर्वतों के गर्व को खंडित किया है। एक बार फिर अपने पूर्व रूप को ग्रहण करो और उसके बाद मैं और लोपामुद्रा विंध्याचल को पार करके दक्षिण की ओर आ गए।
अर्थात विंध्याचल तब से वैसे ही झुका हुआ है ऋषिवर।
हाँ लक्ष्मण, यही उसके लिए उचित है और शिव जी की इच्छा भी।
ऋषिवर, आपने एक कथा सुनाकर हमारे मन में भी शिवजी के दर्शन की कामना जगा दी है।
अब आप लंका विजय के लिए शिवलिंग की स्थापना करके शिवजी का आह्वान कीजिए।
और हनुमान, तुम्हें स्वयं कैलाश जाकर भगवान शिव से प्रार्थना करनी होगी कि वो स्वयं यहाँ पधार कर हमें दर्शन दें और हमारा मार्गदर्शन करें।
अवश्य महर्षि।
हाँ हनुमान, यह कार्य तुम्हारे सिवा और कौन कर सकता है?
प्रभु, भगवान शिव से प्रार्थना करते हुए मैं उन्हें इस बात का स्मरण दिलाऊंगा कि वो अगस्त्य ऋषि को दिया हुआ अपना वचन निभाएं और स्वयं माता पार्वती सहित यहां पधारें।
शुभस्य शीघ्रम। हनुमान, श्री राम से आज्ञा लेकर ये कार्य शीघ्र संपन्न करो।
जैसी आपकी आज्ञा जाए।
हम आप सबकी विजय की कामना करते हैं। आप सबका कल्याण।